आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। एक छोटा सा वीडियो बनाएंगे आज की nifty की क्या कारोबार हो सकता है। जो sgx Nifty ने गैप अप खोलने की बात की है, क्या ये सस्टेन कर पाएगा, पूरा एनालिसिस करके आपको बताएंगे और Option Chain के डाटा से निकालने की कोशिश करेंगे कि कहां पर जाकर रेजिस्टेंस फेस कर सकता है और अपनी स्ट्रेटेजी भी बताएंगे आपको क्या कर रहे हैं मार्केट में। हमारा व्यू, अगर हम अपना व्यू के हिसाब से बताएं तो आज नवंबर 23 को bulls and bears will try to make trap for retail investor. तो आप थोड़ा सावधान होकर काम कीजिएगा। यहां पर लगेगा कि आपको कुछ टाइम के लिए बुल्स भारी रहेंगे, उस थोड़े दिनों के बाद फिर थोड़े टाइम के बाद इसको बियर्स भारी हो जाएंगे। तो दोनों तरह से आज पैसा कमाया जा सकता है। आप अपना प्रॉफिट जल्दी से जल्दी जितना कर सकते हैं प्रॉफिट बुक कीजिएगा और साथ ही साथ में स्टॉप लॉस को जरा टाइट रखिएगा अपने पास के लिए। अब क्या की इंफॉर्मेशन है हमारे पास में, जो फाइनेंशियल्स हैं, कल काफी फ्राइडे को मार्केट बंद होते थे, फाइनेंशियल ने काफी अच्छा काम किया था, जिसके चलते हुए आज भी थोड़ा सा पॉजिटिव मोमेंटम रहेगा। sgx Nifty 60 पॉइंट का प्लस दिखाने की कोशिश कर रहा है अभी के हिसाब से 8 बजे के आसपास। तो ये वीडियो जब तक आपको पहुंचेगा आप इसकी स्ट्रेटेजी अकॉर्डिंगली बना सकते हैं। और इंटरनेशनल मार्केट भी थोड़े से पॉजिटिव व्यू बना रहे थे, पर निकई अभी यहां पर नेगेटिव बना हुआ है। तो हो सकता है जो पॉजिटिव रहे वो ज्यादा देर पॉजिटिव ना रह सके। तो मार्केट खुलते के साथ ही एकदम लॉन्ग मत जाइएगा, ये हमारी आपके लिए सलाह रहेगी आज की जो की इंडिकेटर्स रहेंगे। अब तीन की फैक्टर्स जो फ्राइडे को मार्केट ने ड्राइव किए थे वो reliance का था, बहुत तगड़ा गिरा है 3.7% और कुछ ट्रेडिंग सर्कल में रूमर ये चल रही है कि मुकेश अंबानी जी की थोड़ी तबीयत ढीली चल रही है, तो यहां उसकी वजह से मार्केट ने देखा है कि reliance का शेयर पिछले 4-5 दिनों से करीब 10% के आसपास गिर चुका है। तो ये थोड़ा सा एक नीजर्क रिएक्शन है मार्केट के लिए। अगर कुछ फर्दर नेगेटिव न्यूज आती है तो वो nifty को नीचे गिराने में सक्षम है। वहीं पे थोड़ी पॉजिटिव न्यूज reliance की तरफ से, over the weekend Friday evening को सीसीआई ने reliance का जो परचेज है Future Group का वो अप्रूव कर दिया है, तो उसके चलते हुए यहां पर पॉजिटिव मोमेंटम दिखाई देने की संभावना है। पर मेन फैक्टर यह है कि जब तक अंबानी फैमिली की तरफ से कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आता है, रूमर ये चलती ही रहेंगी कि मुकेश अंबानी की तबीयत थोड़ी सी ढीली लग रही है। ITC एक अनदर फैक्टर है, तो चलकर चल भाव को देखते हैं दोनों के। तो अगर हम सबसे पहले reliance को देखें तो reliance ने कल का अगर भाव देखें तो देखिए 1976 से गिरकर 1900, महज 80 पॉइंट का लॉस कर दिया है एक ही दिन में। ITC थोड़ा सा पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया है, एक ही 15 मिनट के स्लैब में उसने 186 से बढ़कर 190 तक पहुंच गया था, तो ये काफी अच्छा मोमेंटम था ITC की तरफ से। तो दो शेयर आगे आज के लिए भी की रहेंगे। अगर ये मोमेंटम डायरेक्शन रखते हैं पॉजिटिव तो ये nifty को ऊपर उठाने में सक्षम है। HDFC Bank, बैंकिंग सेक्टर में HDFC Bank सबसे तेज तरार काम करने की कोशिश करेगा हमारे हिसाब से। कल भी इसने अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया था, देखिए खुलने के बाद 1372 से लेकर ये चला गया था ऊपर 14।
जीरो फाइव। तो यहां पर भी करीब करीब इसने 35 पॉइंट का एक अच्छी बढ़त दिखाई है। तो ये मार्केट को थोड़ा सा तेज रखने के सक्षम है, तीनों बैंक तीनों स्टॉक हैं, तो ये हो सकता है यहां पर पॉजिटिव खुले, आगे आकर देखेंगे फिर क्या होगा। Please consult your financial adviser before investing in trading. और अब हम जरा थोड़ा सा nifty का टेक्निकल एनालिसिस देखा जाए तो उसके बेसिस पर अगर देखें, nifty ने जो कारोबार किया था कल, उसमें 33 शेयर जो थे बढ़े थे और 16 शेयर डिक्लाइन में थे। डिक्लाइन में सबसे ज्यादा reliance का ही नाम था, 3.66% जैसा हमने आपको बताया रिवर के हिसाब से। अदानी पोर्ट, इंडसइंड बैंक नेगेटिव थे। बजाज फिनसर्व 9.2% बढ़ा है, यहाँ पर लग रहा है कि एफआईआई की बाइंग आ रही है। और टाइटन में भी काफी अच्छी बाइंग आई है, 5% के आसपास बढ़ा है। गेल 4% बढ़ा है। तो ये अच्छे शेयर थे जो कल आप ट्रेड कर सकते थे। अब अगर इसको आप 15 मिनट के चार्ट पर देखें तो देखिए दोस्तों, जब भी आप इंट्राडे में nifty में ट्रेड करते हैं तो आपको अपने पैरामीटर्स काफी हद तक ओपन रखने होते हैं कि एकदम बायस्ड व्यू मत बना के रहिए। यहां से देखिए मार्केट यहां से खुला, ऊपर गया, पहले ये मोमेंटम दिखाया इसने, उसके बाद मार्केट फिर नीचे आया, यहां तक का मोमेंटम बनाया, उसके बाद इसने फिर ये एक कंसोलिडेशन जोन कह सकते हैं, पर थोड़ा सा पॉजिटिव बायस था, और उसके बाद से तो जो तेजी दिखाई है वो देखिए वो पूरी की पूरी ऊपर तक चली गई है यहाँ पर। तो आज भी लग रहा है 12,900 के ऊपर खुलेगा nifty, पर आगे कैसे सस्टेन करेगा वो टाइम ही बताएगा, उसको हम देख के बताते हैं आपको कि आपकी क्या कार्रवाई होनी चाहिए। अब अगर डेली चार्ट के बेसिस पर इसको देखा जाए और कुछ स्टडीज इसमें ऐड की जाए तो कहां पर ये रेजिस्टेंस फेस कर सकता है, बुलिंजर बैंड आपको बता सकता है। तो अगर बुलिंजर बैंड को देखें तो देखिए 1300 एक राउंड फिगर भी है और पिछले दो बार से ये उस रेजिस्टेंस को क्रॉस नहीं कर पाया। तो उम्मीद यह है कि थोड़ा सा पॉजिटिव मोमेंटम खुलेगा, थोड़ा ऊपर भी जा सकता है, पर वहां से थोड़ी सेल ऑफ आएगी, ये आज की उम्मीद रहेगी हमारे हिसाब से। टेक्निकल अगर चार्ट देखा जाए तो ऑलरेडी रन अप कर चुका है बहुत ज्यादा, आरएसआई काफी हाई लेवल पर है, तो यहां पर इतनी हाई लेवल की आरएसआई सस्टेन नहीं कर पाएगी। स्टिमुलस पैकेज की एक्सपेक्टेशन है, बट वो निर्मला सीतारमन जी ने अच्छा व्यू नहीं बना पाए थे, तो इस वजह से वहां पर नेगेटिव व्यू चल रहा है। और कोविड का वेव टू फियर थोड़ा सा मार्केट में डरा के रखा हुआ है अभी मार्केट के पार्टिसिपेंट्स को, क्योंकि इतना ज़्यादा तेज नहीं चल पा रहे। अब जरा चलकर Option Chain का एनालिसिस किया जाए तो देखेंगे Option Chain के बेसिस पर कहां पर सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट खुला हुआ है अभी, यह है 13,000 पर, राउंड फिगर भी है और देखिए 35 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। यहीं पर अगर देखें कहां पर आज सबसे ज़्यादा फ्राइडे को सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट की एडिशन हुआ था तो वो हुआ था 13,200 पर। ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि अगर किसी तरह से 13,000 टूटता है तो वो 13,200 तक जाने में सक्षम रहेगा। पर वहीं पर अगर हम दूसरा देखें तो फ्राइडे को ही 12,800 पे बहुत ज़्यादा कॉल राइटिंग हुई है यहाँ पर, और देखिए ये हो सकता है कि कुछ बायर्स भी यहां पर आए हों, ओपन इंटरेस्ट उसकी वजह से भी ऐड हुआ है। तो आज की इक्वेशन बहुत अच्छी रहेगी। अगर किसी वजह से 12,900 के ऊपर सस्टेन नहीं कर पाता है तो हो सकता है 12,800 के नीचे भी जा सके, क्योंकि वहां पर भी कल 6 लाख का ओपन इंटरेस्ट ऐड हुआ है। और वहीं पर अगर देखें पुट में आज का सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट जो खड़ा हुआ है वो खड़ा हुआ है 12,800 पर, वो है 37 लाख का। और वहीं पर सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट की एडिशन भी यहीं पर हुआ है 17 लाख का। तो इससे लग रहा है कि 12,800 का लेवल एक अच्छा सपोर्ट की तरह से काम करेगा इस सीरीज में अभी का जो डाटा है। तो इंटरेस्टिंग फैक्टर रहेगा, 900 के ऊपर खुलेगा, पर हो सकता है एक बार नीचे आए और 800 से फिर बाउंस बैक लेने की कोशिश करें। तो इस तरह से आप अपनी स्ट्रेटजी बना के रख सकते हैं based on option chain analysis. अगर हम आज का मार्केट का प्रेडिक्शन करें अपने हिसाब से कि मार्केट कैसा खुलेगा और आगे की क्या प्रक्रिया रहेगी, तो देखिए हमारे हिसाब से मार्केट जो खुलेगा वो आपको, अगर मार्केट का आप देखें यहाँ पर आज बंद हुआ है तो यहाँ से गैप अप खुलेगा। और जैसा हमने अपना दूसरा वीडियो बनाया था, गैप अप में एकदम एंट्री मत लीजिए, हो सकता है कुछ नीचे आए और यहां से फिर थोड़ा ऊपर जाए। अगर आपको लॉन्ग जाना है तो यहां पर ना खरीद के आपको जो एंट्री लेनी होगी वो यहां के लेवल पर लेनी होगी। Let it retrace about 38%, उसके बाद आप इसकी एंट्री ले सकते हैं यहां पर। पर हमारे हिसाब से फिर ऊपर जाकर थोड़ा रेजिस्टेंस फेस करेगा और हो सकता है ये नया लो भी बना दे उसके बाद में ये। तो अगर आपको यहां पर कभी सेल करना है तो मॉर्निंग के टाइम पे सेल मत कीजिएगा, let it retrace, let it go around that level. ये रेंज जो है हमारे हिसाब से जहां पर खुलेगा और उसके ऊपर की 10% की 10 परसेंटाइल की ऊपर की रेंज, वहां पर आप इसको सेल ऑफ कर सकते हैं थोड़ा सा विद एक्सपेक्टेशन कि जो Price नीचे गिरेगा वो 12,850 तक जा सकता है आपके लिए नीचे आज। तो ये एक अच्छा इक्वेशन है आपके लिए, आप चाहें तो इसको ट्रेड कर सकते हैं ऊपर से नीचे के लिए भी और नीचे से ऊपर के लिए भी। पर हमारा क्या व्यू रहेगा वो हम आपको बताते हैं। अभी देखिए डेफिनेटली हमने प्रॉफिट बुक कर चुके हैं और हम आज शॉर्ट सेलिंग करने का प्लान करेंगे। हमने ऑलरेडी अपना इन जो हमारे इंट्राडे पोजीशन, जो डेली पोजीशन है उसमें हमने शॉर्ट रखा हुआ है। International market are negative bias, number of corona cases still higher and China tension अभी भी चल रही है, तो इस वजह से हमने शॉर्ट पोजीशन को nifty में रखा हुआ है अपने पास। दोस्तों वेल्थ क्रिएशन एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, आप चाहें तो हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं, we will be more than happy to help you and assist you. आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत है, चाहे तो देख सकते हैं। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद गाइस।